Hello friends, welcome to Learner dot com. क्या आपको पता है कि आप अपनी Toyota Urban Cruiser Hyryder को अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू connected कार फीचर का प्रयोग करते हुए स्टार्ट भी कर सकते हैं रिमोटली कहीं पर भी?
Hello friends, welcome to Learner dot com. अगर आपने हमारी शॉर्ट वीडियो में देखा है कि कैसे आप अपने मोबाइल ऐप के थ्रू आप अपनी Toyota Urban Cruiser Hyryder को स्टार्ट कर सकते हैं रिमोटली, तो आइए आपको बताते हैं इस वीडियो के अंदर डिटेल में कि आखिर कैसे वो ऐप काम करती है, किस प्रकार आपको रजिस्टर करना है और क्या-क्या फंक्शंस उसमें आपको मिलते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि इस प्रकार की हमने बहुत सारी वीडियोस इस चैनल पर अपलोड की हैं जिसमें आप सभी फीचर्स को डिटेल में देख सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं Toyota i-Connect के बारे में आपको बताएं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको Toyota i-Connect नाम की ऐप है जो कि प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करनी है। और याद रहे कि जो connected कार फीचर्स की हम बात कर रहे हैं वो आपको बेस वेरिएंट को छोड़कर बाकी सभी वेरिएंट्स में मिलेंगे, दोनों hybrid and non hybrid variants के अंदर। तो आपको करना क्या है, ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर वहां पर डालना है। याद रहे ये वही रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो कि आपने toyota डीलरशिप में व्हीकल परचेज करते समय दिया था। उसके बाद आपके नंबर पर ओटीपी आने के बाद आपको अपना नेम और सब डिटेल्स डालकर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। और नेक्स्ट स्क्रीन पर आपको व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर या विन नंबर, दो ऑप्शंस आएंगे डालने के लिए। तो प्रेफरेबली आप वहां पर विन नंबर का प्रयोग करें क्योंकि न्यू व्हीकल में यूजुअली कई बार रजिस्ट्रेशन नंबर अपडेट नहीं होता है। तो जैसे ही आप उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर अपना विन नंबर डालेंगे तो आपका व्हीकल ऐड होकर आपको मेन डैशबोर्ड दिखाई देगा जो कि कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। तो Toyota i-Connect के अंदर फ़ायदा यह है कि आप रिमोटली कहीं से भी अपने व्हीकल को स्टार्ट कर सकते हैं एंड एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके लिए आपको गाड़ी के पास किसी प्रकार का इंटरनेट कनेक्शन या वाईफाई होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो डिवाइस है बेसिकली वो यूनिवर्सल सिम जिसके अंदर लगा हुआ है, जो कि नियरेस्ट सर्विस प्रोवाइडर, जो नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर है, उसके थ्रू इंटरनेट से connected रहता है। तो ऐप के इंटरफेस में चलते हैं और यहाँ पर आपको बता दें कि जो आपको ये बटन दिखाई दे रहा है इग्निशन ऑन करने का, आपको इसको प्रेस एंड होल्ड कर कर रखना है और ये तकरीबन लेता है पाँच सेकंड के आसपास व्हीकल के साथ CONNECT होने में, और उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका इग्निशन ऑन हो जाता है। वहीं नीचे जो क्लाइमेट कंट्रोल का ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ से आप व्हीकल का एसी का टेम्परेचर भी सेट कर सकते हैं। तो ये मैक्सिमम जो एक बार आप ऑन करेंगे इग्निशन को तो मैक्सिमम ये टेन मिनट्स तक ऑन रहता है, उसके बाद ऑटोमेटिकली व्हीकल को ये टर्न ऑफ कर देगा।
और इन connected फीचर्स जो कि व्हीकल इग्निशन और एसी कंट्रोल के अलावा हमने बाकी सारे फीचर्स जो भी हैं डिटेल में, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहा हूँ। वहाँ पर जाकर आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन से लेकर एक एक ऑप्शन वहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हैं। तो आई होप इस वीडियो के थ्रू आप जान पाए होंगे कि कैसे आप connected car app को यूज़ कर कर अपनी गाड़ी को रिमोटली स्टार्ट कर सकते हैं एंड एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। वो तो अन्य इस प्रकार की बहुत सारी वीडियोस देखते रहने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for your time.